ओम सर्वमंगलम इति सोहम। Shree Siddhi चैनल आपका स्वागत करता है। आज का विषय है अनंत चतुर्दशी कथा। सतयुग में वशिष्ठ गोत्री सुमंतु नाम के ब्राह्मण थे। उनका महर्षि भृगु की कन्या दीक्षा से वेदोक्त विधि से विवाह हुआ। उनके यहाँ सभी शुभ लक्षणों से संपन्न एक कन्या का जन्म हुआ, जिसका नाम शीला था। शीला के जन्म लेते ही उसकी माता दीक्षा का ज्वर से देहांत हो गया। दीक्षा के देहांत के बाद सुमंतु ने पुनः करकसा नाम की कन्या से विवाह कर लिया। करकसा अपने नाम के अनुसार करकसा एवं कलहकारिणी थी। शीला अपने पिता के घर रहते हुए दीवाल, देहरी एवं स्तंभ आदि में शुभ मांगलिक, स्वास्तिक, शंख, पद्म आदि विष्णु चिन्हों को अंकित कर उनकी अर्चना करती रही। सुमंतु ने पुत्री शीला का विवाह कौंडिन्य मुनि से करवा दिया। विवाह के बाद सुमंतु ने अपनी पत्नी करकसा से बोला, हे देवी, दामाद के लिए पारितोषिक रूप में कुछ द्रव्य देना चाहिए। यह सुनकर करकसा क्रुद्ध हो उठी और घर में बने मंडप को उखाड़ डाला और भोजन से बचे हुए पदार्थों का पाथेय के रूप में प्रदान कर कहा, चलो यहाँ से जाओ, और कपाट बंद कर दिया। मुनि कौंडिन्य भी शीला को लेकर बैलगाड़ी में अपने घर की ओर चल पड़े। दोपहर का समय हो गया। भोजन एवं विश्राम के लिए एक नदी के किनारे ठहरे। शीला ने देखा कि नदी घाट में कुछ स्त्रियां स्नान के बाद अनंत भगवान का पूजन कर रही हैं। शीला ने उन स्त्रियों के पास जाकर पूछा, हे देवी, आप लोग यह किसकी पूजा कर रही हैं? यह पूजन करने से क्या फल प्राप्त होता है? इस पर उन स्त्रियों ने कहा, यह व्रत अनंत चतुर्दशी के नाम से प्रसिद्ध है। शीला बोली, मैं भी इस व्रत को करूंगी। इस व्रत के नियम क्या हैं? इस पर स्त्रियों ने कहा, हे देवी, प्रातः स्नान आदि से निवृत्त होकर भगवान अनंत स्वरूप श्री विष्णु का गंध, पुष्प, धूप, दीप, नैवेद्य आदि से पूजन करें। नैवेद्य का आधा भाग ब्राह्मण को निवेदित कर आधा भाग प्रसाद के रूप में ग्रहण करने के लिए रखें। भगवान अनंत के सामने परिवार के सदस्यों की संख्या के बराबर रेशमी धागा लेकर उसमें अनंत मंत्र से चौदह ग्रंथि लगाएं और कुमकुम आदि से पूजन कर भगवान अनंत की कलाई में पहनावें। फिर अनंत भगवान की कथा सुने। उसके बाद यह डोरक पुरुष अपने दाएं हाथ में एवं स्त्री अपने बाएं हाथ में बांधे। डोरक बांधने के बाद नैवेद्य ग्रहण करें। अंत में विश्व रूपी अनंत देव का ध्यान करते हुए घर जाएं। स्त्रियों के मुख से अनंत चतुर्दशी का विधान सुनकर शीला ने भी उसी स्थान पर भगवान अनंत का विधि विधान से पूजन किया और फिर दोनों बैलगाड़ी से अपने घर की ओर प्रस्थान किए। घर पहुंचते ही व्रत के प्रभाव से उनका घर प्रचुर धन धान्य एवं गोधन से संपन्न हो गया। दोनों का जीवन सुख संपन्नता से गुजरने लगा। कुछ समय बाद शीला के हाथ में बंधे हुए दोरक जीर्ण होने के कारण मुनि ने तोड़ दिया। इस कारण उनकी सारी धन संपदा नष्ट हो गई। दुखी होकर कौंडिन्य मुनि एक गहन वन में चले गए। वे समझ गए कि डोरक के टूटने से ही अनंत भगवान रुष्ट हो गए हैं, जिससे मेरे जीवन में यह दरिद्रता एवं कष्ट उत्पन्न हो गए। अतः मैं उन्हीं अनंत भगवान की शरण में जाता हूँ। ऐसा विचार कर मुनि वन में अनंत भगवान की खोज करने लगे। वहां उन्होंने एक आम्र वृक्ष से पूछा, हे वनस्पति, क्या तुमने अनंत भगवान को देखा है? तब उसने कहा, हे ब्राह्मण देवता, मैं अनंत को नहीं जानता। मुनि अपने रास्ते चल दिए। आगे जाने पर मुनि ने एक गौ से पूछा, हे धेनु, क्या तुमने अनंत भगवान को देखा है?
गौ ने भी कहा, हे विप्रवर, मैं अनंत को नहीं जानती। तब कौंडिन्य मुनि पुनः आगे बढ़ गए। वहां उन्होंने वृषभ को देखा और उससे पूछा, हे वृषभ, क्या तुमने अनंत भगवान को देखा है? इस पर वृषभ ने उत्तर दिया, हे ऋषिवर, मैंने अनंत को नहीं देखा। फिर आगे जाने पर मुनि ने दो रमणीय पुष्करणी तालाबों से पूछा, हे जलोधर, क्या तुमने अनंत को देखा है? इस पर उन दौला तालों ने उत्तर दिया, हे कृपापूर्ति, हम अनंत को नहीं जानते। आगे जाने पर मुनि ने एक गर्दभ एवं एक हाथी से पूछा, हे गजराज, क्या तुमने अनंत को देखा है? इस पर उन्होंने भी नकारात्मक उत्तर दिया। तब मुनि निराश हो गए और मूर्छित होकर पृथ्वी पर गिर पड़े। उसी समय एक ब्राह्मण वहां आए और प्रयास पूर्वक मुनि की मूर्छा दूर की। तब मुनि ने पुनः वही प्रश्न उस ब्राह्मण से भी पूछा, हे द्विजश्रेष्ठ, क्या तुमने अनंत को देखा है? तब वह ब्राह्मण अपने दिव्य स्वरूप में आलोकित होने लगे। मुनि ने अपने समक्ष उस विश्व रूप अनंत के दर्शन कर कृतकृत्य हो गए और अपने अपराधों की क्षमा मांगने लगे। तब भगवान बोले, हे मुनिश्रेष्ठ, तुम्हारे मार्ग में आने वाला वह आम्र वृक्ष पूर्व जन्म में एक ब्राह्मण था। उसने ज्ञान का अहंकार तो किया, परंतु अपने शिष्यों को विद्यादान नहीं दिया। इस अपराध के कारण वह वृक्ष हुआ। और वह गौ पूर्व जन्म में वसुंधरा का एक भाग थी जो सभी बीजों को खा गई, परंतु वृक्ष उत्पन्न नहीं किया। वह निष्फल भूमि गौ बनी। वृषभ सत्य धर्म का आश्रय ग्रहण कर धर्म स्वरूप ही था। वे दो रोमणीय पुष्करणी ताल धर्म और अधर्म की व्यवस्था करने वाली दो ब्राह्मणियां थीं। उनके बीच धर्म अधर्म के निर्णय को लेकर सदा विवाद बना रहता था, परंतु उन्होंने अनुचित विवाद करते हुए कभी भी दान पुण्य नहीं किया, इसलिए पुष्करणी हुई। उनकी लहरों के रूप में अब भी संघर्ष होता रहता है। जिस गर्दभ को तुमने देखा वह पूर्व जन्म में क्रोधी व्यक्ति था और हाथी धर्म दूषक था। अतः हे मुनि, कर्म प्रारब्ध का भोग निश्चित है। एकमात्र मैं अनंत ही तुम्हें सभी कर्म भोग एवं प्रारब्ध से मुक्त कर सकता हूँ। अतः तुम घर लौट जाओ और अपने भक्ति भाव से अनंत भगवान का पूजन करो। अनंत चतुर्दशी के व्रत और पूजन से मैं अपने भक्तों पर प्रसन्न होकर कृपा करता हूँ। ऐसा कहकर विश्व स्वरूप अनंत अंतर्ध्यान हो गए और मुनि अपने घर लौट आए। घर आकर उन्होंने पत्नी शीला सहित भगवान अनंत का विधि विधान से उपवास पूर्वक पूजन किया। इस पूजन के पुण्य प्रभाव से वे पत्नी शीला सहित धन धान्य अनंत ऐश्वर्य को सुख भोगते हुए अंत में पुनर्वसु नक्षत्र का पद प्राप्त किया। यह व्रत को करने वाले सभी मनुष्य अपने कर्म भोग एवं प्रारब्ध से मुक्त होकर अक्षय सुख को प्राप्त करते हैं। जय श्री राम।